ओम शांति।
सोच जैसी होती है अवस्था वैसी होती है। अगर बाप समान बनना है तो बाप समान सोच लानी होगी और संकल्प भी बाप समान चलाने होंगे। तो ये जो नेगेटिव हम सोचते रहते हैं, ऐसा हो जाएगा, वैसा हो गया, ये वो करेगा, वो ऐसा करेगा, इसके चक्कर में हम अपने सारे रास्ते बंद कर देते हैं। आप अच्छा रास्ता चुनना चाहते हैं तो नेगेटिव सोचने का ही रास्ता क्यों ना बंद कर दें, तभी तो कुछ बनेंगे। अब सफलता मिल नहीं रही है क्योंकि नेगेटिविटी इतनी हावी हो गई है जो अच्छा सोच ही नहीं पा रहे हैं। और जब अच्छा सोच ही नहीं पाएंगे तो सफलता कैसे मिलेगी? परेशान रहेंगे, दुखी रहेंगे, समझ नहीं आएगा कि क्या हो रहा है। कारण क्या है? नेगेटिविटी का इतना प्रभाव पड़ा, इतना प्रभाव पड़ा कि अब पॉजिटिविटी अंदर ही नहीं जा पा रही है। देखो दोनों चीजें इस समय, नेगेटिव और पॉजिटिव। आपने कौन सा रास्ता चुनना है? बाप की तरफ आएंगे तो पॉजिटिविटी है, बाकी सब चीजों की तरफ जाएंगे तो नेगेटिविटी हावी हो जाएगी। ये तो बाप का साथ है तो हम बचे हुए हैं। सोचो, प्रभाव हम पर आता ही नहीं है। मान लो आपके सिर पर किसी ने बहुत भारी पत्थर फेंक दिया हो और वो पत्थर का असर आपके ऊपर नहीं आ रहा है क्योंकि उसके बीच में, पत्थर के बीच में Baba का हाथ है, तो सारा जो बोझा है वो हाथ उठा रहा है और आपको पता नहीं चल रहा है। आपको बस इतना पता है किसने पत्थर फेंका था। कारण क्योंकि आप Baba की श्रीमत का हाथ कभी नहीं छोड़ते, इसीलिए Baba ने अपनी छत्र छाया बनाई हुई है, इसलिए आपको एहसास नहीं होता। वरना दुख इतने हैं ना इस समय, आप अगर हाथ हटा के देखोगे तो दुखों का जो भार है ना और पहाड़ है वो आपके ऊपर इतना आएगा कि आप उसके नीचे दबी जाओगे। आप सोच ही नहीं पाओगे मैं क्या करूं क्या ना करूं। चारों तरफ से तूफान आएंगे, चारों तरफ से आपको लगेगा परेशानियां उन्हें घेरा हुआ है, आप समझ ही नहीं पाएंगे कि परेशानियां हैं कितनी। ऐसा लगेगा जीवन में परेशानियों के सिवा कुछ नहीं है, लेकिन ये Baba का हाथ है जो सर पर है। परेशानियां हैं पर एहसास नहीं है। कौन सी आत्मा है जिसके पास इस समय परेशानियां नहीं है? हम तो सबको यही कहते हैं, शुरू करके देख लो, चाहे तन की लगाओ, चाहे मन की लगाओ, चाहे धन की, चाहे संबंध संपर्क की, सबकी तरफ से परेशानियां आती हैं। लेकिन ये Baba का हाथ है जो इन सारी परेशानियों को हर लेता है।